हे नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल invest For Wealth में। दोस्तों बात करेंगे कल मार्केट कैसा रहेगा, कौन से स्टॉक्स में आप ट्रेड कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ने से पहले चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर हिट कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो अभी आगे बढ़ते हैं और कल हमने डिस्कशन किया था Banknifty के बारे में कि अगर गैप अप खुल रहा है एक रिट्रेसमेंट करके मार्केट थोड़ा सा ऊपर निकल सकता है। मूव ऑल ड्राइंग करते हैं एंड ये अपना 15 मिनट का टाइम फ्रेम लगा लेंगे। मार्केट एग्जैक्टली गैप अप खुला, गैप अप खुल के रीटेस्ट भी किया है, बट पूरा साइडवेज हो गया है। स्लो स्टेडी price action बना के थोड़ा सा नीचे की तरफ शिफ्ट होने की कोशिश किया है और यहीं के आसपास कहीं पे क्लोजिंग हमें देखने को, देखने को मिल गई है। अभी यहाँ पे क्या सिनेरियो हम कर सकते हैं, कल के दिन हमारा क्या प्लानिंग रह सकता है। अभी भी थोड़ा सा मार्केट ना, अ, साइडवेज होने की संभावनाएं हैं। लॉजिक क्या है, मार्केट ऊपर खुला, खुलते ही सेलिंग आई है तो ये एरिया, अ, टोटल समझ में आ रहा है, सेलर यहाँ पे, अ, अट्रैक्ट हो रहे हैं और यहाँ पे कहीं ना कहीं जो इस रेजिस्टेंस वर्क किया था यहाँ पे वो सपोर्ट यहाँ पे वर्क कर सकता है। तो ये एक रेंज है, इस रेंज में हो सकता है आने वाले एक दो दिन मार्केट आपको साइडवेज होता हुआ मिल जाए, साइडवेज दिखा दे। एग्जैक्टली आज मार्केट पूरा साइडवेज रहा था, ज़्यादा कुछ मोमेंटम मिला नहीं। अ, जो अवॉइड करते हैं बढ़िया बात है, जो अवॉइड नहीं कर पाए थोड़ा बहुत ट्रेड किया। हाँ, मॉर्निंग फर्स्ट हाफ में हमने ज़रूर एक, अ, सेलिंग साइड में ट्रेड ले लिया था, जो कि हमारा टारगेट जो था एग्जैक्ट टारगेट हिट हुआ था। अगर आप लाइव में आते हो तो जब जरूर लाइक कीजिएगा वीडियो को और कमेंट करके बताइएगा। अभी अगर हम बात करें कल हमारा क्या प्लानिंग है, एकदम सिंपल प्लान है, बहुत ज़्यादा अग्रेसिव होने की ज़रूरत नहीं है। कल मार्केट इस रेंज में कहीं पे भी खुल रहा है, थोड़ा सा वेट कीजिएगा। price action टॉप पे मिले बाजार, यहाँ पे टॉप पे बाजार मिले या बॉटम में बाजार मिले, टॉप पे बेरिश कैंडल बॉटम में बुलिश कैंडल बनेगा, हम तभी ट्रेड करेंगे। अदरवाइज थोड़ा सा अवॉइड करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि देखिए यहाँ पे अगर खुला मिड होगा, यहाँ पे नीचे एक हर्डल है, ऊपर जाएगा तो ऊपर भी ये हर्डल है, ये हर्डल है, ये सारे हर्डल है, तो कहीं ना कहीं एक साइडवेज मार्केट। बट अगर मार्केट एक गैप डाउन खोल दे, अगर गैप डाउन मार्केट आपको मिल गया कल, मान लीजिए आज कल मार्केट मॉर्निंग में खुला और खुला है ये 300 के नीचे या फिर, अ, यहाँ से 200 पॉइंट, 220 पॉइंट गैप डाउन खुल गया, यहाँ पे कहीं खुल गया, तो हम क्या करेंगे, इमीडिएट लेवल पे एक सेलिंग का सिनेरियो आ सकता है। 147 टारगेट, 147 के बाद, अ, 44,000 या forty, forty three thousand nine hundred thirty का टारगेट हमें 930, 950 का टारगेट हमें देखने को मिल सकता है इमीडिएट लेवल पे। गैप अप खुला तो गैप अप इस रेंज में खुलेगा, या ऊपर भी यहाँ पे कहीं अगर खुल जा रहा है तो थोड़ा सा वेट ही कीजिएगा, ऊपर भी हर्डल है, अ, हो सकता है एक रिट्रेसमेंट दिखाए, क्योंकि देखिए ऊपर खुला नीचे आ गया, कोई, अ, फिर से हो सकता है अगर ऊपर खुला तो थोड़ा बहुत नीचे की तरफ सेलिंग का प्रेशर रह सकता है, तो वेट कीजिएगा, price action बनेगा, रीटेस्ट और फिर ऊपर निकलेगा, तभी हम सेलिंग करें। गैप डाउन खुला तो इमीडिएट लेवल पे सेलिंग हो सकता है।
तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे Nifty में हमारा क्या प्लानिंग हो सकता है, Nifty में क्या मूव हो सकते हैं कल, बिल्कुल साइडवेज, बिल्कुल रेंज बाउंड मार्केट था। जो यहाँ पे हमारा एज सपोर्ट वर्क किया था ये वाला एरिया, वो एज रेजिस्टेंस कहीं ना कहीं वर्क कर रहा है। तो 370 का लेवल जब तक नहीं निकलेगा, 370 टू 380 का लेवल, तब तक हम एक बाइंग साइड के लिए प्लानिंग नहीं करने वाले हैं। ध्यान रखिएगा 380 के ऊपर हम बाइंग साइड प्लान करेंगे। एक बहुत अच्छा कंसोलिडेशन और बॉक्स बनाया है, तो नो डाउट अगर ये 310 और 300 के राउंड लेवल के नीचे निकल रहा है तो हम एक सेलिंग साइड में भी प्लानिंग कर सकते हैं। बात करें अगर हम स्टॉक्स की, कौन सा स्टॉक्स कल मूव हो सकता है या किसमें आप ट्रेड कर सकते हैं, रिलायंस इंडस्ट्रीज देख लीजिएगा। रिलायंस में थोड़ा सा मूव मुझे देखने को मिल रहा है और हो सकता है यहाँ पे एक आपको मूव मिल जाए। यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा वन आवर के टाइम फ्रेम पे या थोड़ा सा बड़े टाइम फ्रेम पे देखोगे तो आपको क्या देखने को मिलेगा, मार्केट यहाँ पे एक रेंज क्रिएट किया, रेंज क्रिएट करने के बाद ये ब्रेक डाउन किया है 2460 का लेवल और अभी कंटिन्यू नीचे की तरफ देखने को हमें मिल रहा है। 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे अगेन आएंगे, यानी कि सेलिंग, ये तो समझ में आएगी सेलिंग थोड़ा सा रह सकता है। नीचे यहाँ पे एक डोजी बना है, इस डोज 15 मिनट में इस डोजी के नीचे अगर 2408 रुपीज़ के नीचे निकल रहा है, हम सेलिंग साइड में प्लान करेंगे। बाइंग में मैं उतना अग्रेसिव होना नहीं चाह रहा हूँ, बट फिर भी अगर आपको किसी रीजन से मिल रहा है 2434 के ऊपर निकलता हुआ, देन आप बाइंग साइड में प्लानिंग देख सकते हैं। आज डीएलएफ हमने कल दिया था, बहुत डिस्कस किया था, बहुत शानदार तरीके से मूव किया है। कल के लिए टीसीएस में नज़र रखिएगा, टीसीएस आपको अच्छा खासा मूव दे सकता है और बहुत अच्छा खासा कंसोलिडेशन बना रहा है पिछले कई दिनों से, तो कहीं ना कहीं चांसेस आर वेरी हाई कि यहाँ पे एक अच्छा पैसा आपको देखने को मिले। तो ये हमारे पास एक हर्डल होगा ऊपर जो कि 3390 का होगा, नीचे हमारे पास एक हर्डल होगा जो कि 3360 का होगा। ये 30 पॉइंट यानी कि 1% के बीच में एक रेंज बना है, अगर इसके ऊपर या नीचे निकलता है एक अच्छा खासा ट्रेड हमें देखने को मिल सकता है। होप करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।